नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है sujal jaiswal और आप देख रहे हैं JRF with Sujal। आपका स्वागत है आज की एक नई इंटरेस्टिंग क्लास में। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम यूनिट टू के अंतर्गत जो अन्य गद्य विधाएं हैं जैसे आत्मकथा, जीवनी, Rekhachitra, संस्मरण, यात्रा वृतांत, इनसे संबंधित एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। अगर आप ये पूरा टॉपिक कर लेते हैं और मेरी ये वीडियो देख लेते हैं तो एग्ज़ाम में आपको तीन से चार प्रश्न इन्हीं पच्चीस क्वेश्चंस में से देखने को मिलेंगे। इसीलिए आज की इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें और अंत में अपना स्कोर बताना ना भूलें। चलिए इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, मुक्तिबोध की आत्मकथा कृति के लेखक कौन हैं? विष्णुचंद्र शर्मा, रमेश चंद्र साहा, नामवर सिंह या हंसराज रहबर? सही जवाब होगा विष्णुचंद्र शर्मा। याद रखिएगा, विष्णुचंद्र शर्मा ने सन उन्नीस सौ चौरासी में मुक्तिबोध की आत्मकथा लिखी थी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा श्रृंखला का कौन सा भाग है? चौथा, तीसरा, पहला या दूसरा? सही जवाब होगा क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा का पहला भाग है, जो कि नाइनटीन सिक्सटी नाइन में प्रकाशित हुआ था। इसी का दूसरा भाग नीड़ का निर्माण फिर उन्नीस सौ सत्तर में आया था। इसी का तीसरा भाग बसेरे से दूर उन्नीस सौ अठहत्तर में आया था और अंतिम भाग दस द्वार से सोपान तक उन्नीस सौ पिचासी में आया था। ये चारों भाग बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछ लिए गए हैं, तो इनके नाम और इनके प्रकाशन वर्ष आपको याद होने चाहिए। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित दलित आत्मकथाओं को प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से सही अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। ऑप्शंस are झूठन, सिकंजे का दर्द, मुर्धरिया या अपने अपने पिंजरे। देखिए, सबसे पहले मोहनदास नेमिसराय की आत्मकथा अपने अपने पिंजरे आएगी, जो कि उन्नीस सौ पंचानवे में प्रकाशित हुई थी। फिर आएगी ओम प्रकाश वाल्मीकि की झूठन, जो कि उन्नीस सौ संतानवे में प्रकाशित हुई थी। इसके बाद तुलसीराम जी की आत्मकथा का जो प्रथम भाग है मुर्धरिया दो हज़ार दस में प्रकाशित हुआ था। और अंत में आएगा सिकंजे का दर्द। सिकंजे का दर्द सुशीला टकभोरे की आत्मकथा है, जो कि दो हज़ार ग्यारह में प्रकाशित हुई थी। तो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन ए चार एक तीन दो। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित यात्रा साहित्य और उनके लेखकों को सुमेलित कीजिए। आप खुद पढ़िए और इसका जवाब दीजिए।
ठेले पर हिमालय धर्मवीर भारती की रचना है, आखिरी चट्टान मोहन राकेश की रचना है, सुबह के रंग अमृत राय की रचना है और पैरों में पंख बांधकर राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना है। तो सही जवाब होगा ऑप्शन डी 5 3 2 4। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रकाशन की दृष्टि से निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम क्या होगा? इन्हें पढ़िए और जवाब दीजिए। सबसे पहले आएगा बोलती प्रतिमा, जो कि श्रीराम शर्मा के द्वारा 1937 में लिखा गया था। इसके बाद महादेवी वर्मा जी का अतीत के चलचित्र, जिसका प्रकाशन वर्ष 1941 है। इसके बाद समय के पांव उन्नीस सौ बासठ में माखनलाल चतुर्वेदी के द्वारा लिखा गया था और अंत में 10 तस्वीरें नामक रचना आएगी, जिसे उन्नीस सौ तिरसठ में जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा लिखा गया था। तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से निम्नलिखित आत्मकथाओं को सही क्रम में व्यवस्थित करिए। सही जवाब होगा ऑप्शन ए, सबसे पहले अपने अपने पिंजरे 95, झूठन 97, मुर्धरिया 2010 और सिकंजे का दर्द नामक रचना 2011 में आई थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा किस विधा से संबंधित रचना है? उपन्यास, रेखाचित्र, यात्रा वृतांत या कहानी? सही जवाब होगा यात्रा वृतांत। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। चेखव एक इंटरव्यू किसकी रचना है? रणवीर, पद्म सिंह शर्मा, राजेंद्र यादव या प्रभाकर माचवे? सही जवाब होगा राजेंद्र यादव। अगला प्रश्न देखते हैं। मित्र संवाद पत्र साहित्य किनके बीच लिखे गए पत्रों का संग्रह है? रामविलास शर्मा, केदारनाथ अग्रवाल, नेमीचंद जैन और नागार्जुन, अमृतलाल नागर और यशपाल, या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी और शिव प्रसाद सिंह। सही जवाब होगा रामविलास शर्मा और केदारनाथ अग्रवाल। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से कौन सी आत्मकथा है? मैं आईना हूँ, पहला पड़ाव, मेरे साथ जन्म या आत्मदाह?
सही जवाब होगा मेरे साथ जन्म। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। आवारा मसीहा किस साहित्यकार की जीवनी है? बंकिम चंद, रविन्द्रनाथ टैगोर, शरद चंद्र या फिर भूदेव मुखोपाध्याय। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। सही जवाब होगा शरद चंद्र। अब याद रखना, आवारा मसीहा शरद चंद्र की जीवनी है और ये विष्णु प्रभाकर जी के द्वारा सन 1974 में लिखी गई है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। यह मेरे जीवन का केवल अर्ध सत्य है, मैंने केवल अपने बहिरंग जीवन का ही विवरण दिया है। जहाँ तक अंतरंग जीवन का प्रश्न है, यह नितांत मेरा अपना है। आपको उसका संभागी बनाने की उदारता मुझ में नहीं है। उपयुक्त वक्तव्य किस आत्मकथाकार का है? रामविलास शर्मा, नगेंद्र, शिवपूजन सहाय या फिर हरिवंश राय बच्चन। सही जवाब होगा डॉक्टर नगेंद्र। अगला प्रश्न देखते हैं। निर्मल वर्मा का यात्रा संस्मरण चीड़ों पर चांदनी आधारित है शिमला प्रवास पर, मेघालय प्रवास, यूरोप प्रवास या एशिया प्रवास। सही जवाब होगा यूरोप प्रवास। अब आप मुझे चीड़ों पर चांदनी का प्रकाशन वर्ष नीचे कमेंट करके बताएंगे। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से कौन सा संस्मरणात्मक ग्रंथ कृष्णा सोबती द्वारा रचित है? हम हशमत, यादें और बातें, दीवान खाना या स्मृतियों के छंद। सही जवाब होगा हम हशमत। अगला प्रश्न देखते हैं। महात्मा गांधी की जीवनी अकाल पुरुष गांधी के लेखक कौन हैं? गिरिराज किशोर, जैनेन्द्र कुमार, यशपाल या ईला चंद्र जोशी। अकाल पुरुष गांधी नामक जीवनी के रचयिता जैनेन्द्र कुमार है और इसका प्रकाशन वर्ष 1968 है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। झोपड़ी से राजभवन तक के लेखक कौन हैं? नेमिषराय, माता प्रसाद, कंवल भारती या सूरज पाल चौहान।
झोपड़ी से लेकर राजभवन नामक आत्मकथा माता प्रसाद के द्वारा लिखी गई थी और इसका प्रकाशन वर्ष होगा सन 2002। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से कौन सी कृति संस्मरण विधा की नहीं है? पथ के साथी, हम हशमत, लौट आओ धार या मित्र संवाद। सही जवाब होगा मित्र संवाद। और अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था मित्र संवाद रामविलास शर्मा और केदारनाथ अग्रवाल के बीच लिखे गए पत्रों का संग्रह है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, व्योमकेश दरवेश किस विधा की रचना है? आत्मकथा, संस्मरण, जीवनी या डायरी? व्योमकेश दरवेश विश्वनाथ त्रिपाठी के द्वारा सन 2010 में लिखा गया एक संस्मरण है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र का जीवन चरित ग्रंथ के रचनाकार कौन है? राधा कृष्ण दास, श्याम सुंदर दास, श्रीधर पाठक या महावीर प्रसाद द्विवेदी? सही जवाब होगा राधा कृष्ण दास और उनके द्वारा भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र का जीवन चरित सन 1904 में लिखी गई एक जीवनी है। निम्नलिखित रचनाओं को उनके प्रकाशन काल से सुमेलित कीजिए। ऑप्शन थ्री बिल्कुल करेक्ट होगा। मोहन राकेश की डायरी का प्रकाशन वर्ष 1985 है। डायरी के कुछ पन्ने लिखी गई थी 1940 में। मेरे कॉलेज की डायरी 1958 में और एक कार्यकर्ता की डायरी 1972 में लिखी गई थी। सही जवाब होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से आत्मकथाएं कौन-कौन सी हैं? तिरस्कृत, अपनी धरती अपने लोग, वसंत से पतझड़ तक, सहचर है समय। सही जवाब होगा ऑप्शन सी, वसंत से पतझड़ को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी बची हुई रचनाएं आत्मकथा विधा की हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रचनाएं दलित आत्मकथाएं हैं? अपने अपने पिंजरे, मुड़ मुड़ कर देखता हूँ, मेरी पत्नी और भेड़िया, गर्दिश के दिन।
सही जवाब होगा अपने अपने पिंजरे और मेरी पत्नी और भेड़िया। ये दोनों दलित आत्मकथाएं हैं, लेकिन आप मुझे इन चारों आत्मकथाओं के लेखकों के नाम नीचे कमेंट करके बताएंगे। निम्नलिखित आत्मकथाओं को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। दस द्वार से सोपान तक, मेरी आत्मकहानी, अपनी कहानी और मेरी जीवन यात्रा। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा। दस द्वार से सोपान तक हरिवंश राय बच्चन, मेरी आत्मकहानी श्याम सुंदर दास, अपनी कहानी वृंदावन लाल वर्मा और मेरी जीवन यात्रा राहुल सांकृत्यायन के द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन बी चार तीन एक दो is the correct answer. निम्नलिखित संस्मरणात्मक कृतियों को उनके लेखकों के साथ सुमेलित कीजिए। आछे दिन पाछे गए, नंगा तलाई का गांव, आंगन के वंदनवार और वे देवता नहीं हैं। सही जवाब होगा ऑप्शन सी आछे दिन पाछे गए काशीनाथ सिंह की रचना है, नंगा तलाई का गांव विश्वनाथ त्रिपाठी की रचना है, आंगन के वंदनवार विवेकी राय और वे देवता नहीं है राजेंद्र यादव की रचना है। आज की क्लास का हमारा अंतिम प्रश्न होने वाला है, निम्नलिखित आत्मकथाओं को उनकी लेखिकाओं के साथ सुमेलित कीजिए। एक कहानी यह भी, अन्या से अनन्या, हादसे और रसीदी टिकट। सही जवाब होगा ऑप्शन ए, एक कहानी यह भी मनु भंडारी की रचना है, अन्या से अनन्या प्रभा खेतान की रचना है, हादसे रमणिका गुप्ता की रचना है और रसीदी टिकट अमृता प्रीतम की रचना है। इसी के साथ आज की ये क्लास हमारी खत्म होती है। आपने इन 25 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन सही किए हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हमारी Hindi Sahitya Important MCQs नाम से जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, वहां पर आपको सारी एमसीक्यूज़ की वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी। अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मिलेंगे जल्दी एक और इंटरेस्टिंग क्लास के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए JRF with Sujal. नमस्ते।